मनुष्य दो प्रकार के लोगों से बना है। बुद्धिमान लोग जो जानते हैं कि वे मुर्ख हैं और मुर्ख लोग जो सोचते हैं कि वे बुद्धिमान हैं। उन लोगों को विश्वास योग्यमत समझो। जो तुम्हारे सभी शब्दों और कार्यों की प्रशंसा करते हैं, बलकि उन्हें समझो जो तुम्हारे दोशों को छमा करते हैं, दयालू बने, क्योंकि आप जिस किसी से भी मिलते हैं, वह एक कठीन लड़ाई लड़ रहा है, मैं लोगों के ढंग से बोलकर जीवित रहने के बजाए, अपने ढंग से बाते करके मरना अधित पसंद करूँगा, गहरी इच्छाओं से अकसर सबसे घातक घरेना आती है, हर हाल में शादी करो, अगर आपको अच्छी पत्नी मिलती है, तो तुम खुश हो जाओगे, अगर बुरी मिलती है, तो तुम एक दार्शनिक बन जाओगे, केवल एक ही अच्छाई है ग्यान, और एक बुराई है अग्यान, सच्छा ग्यान हम में से प्रतिक के पास तब आता है, जब हमें यह अहसास होता है, कि हम जीवन अपने और अपने आसपास की दुनिया के बारे में कितना कम समज़ते हैं, वह सबसे अमीर है जो कम से कम संतोष्ट है क्योंकि संतोष प्रकिर्टी का धन है मुझे पता है कि आप मुझ पर विश्वास नहीं करेंगे लेकिन मानव जीवन का उच्चेतम रूप खुद से और दूसरों से सवाल करना है एक महिला पर उस समय भरोसा ना करें जब वह रो रही हो रोना महिलाओ की प्रकिर्टी में है वह तब रोती है जब उन्हें अपनी बात मनवानी हो जोटे शब्द ना केबल अपने आप में बुरे हैं बल्कि वे आत्मा को बुराई से भर देते हैं मैं किसी को कुछ नहीं सिखा सकता मैं केबल उन्हें सोचने पर मजबूर कर सकता हूँ शिक्षा आग जलाना है बरतन भरना नहीं झालाओ कर सकता हुआ आगा हुआ थी।